हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। Welcome back to our another long video. तो आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं palworld. आप लोगों को याद होगा कि पिछले एपिसोड में हमने मेमोरेस्ट pokemon से फाइट की थी और अपने बेस को अपग्रेड करने के लिए मिशंस किए थे। तो गाइस आज हम इस वीडियो में एक legendary pokemon से फाइट करेंगे और उसे कैप्चर करने का ट्राई करेंगे। और गाइस हमारे पास ना काफ़ी टाइप के एग्स पड़े हुए हैं, तो आज हम अपने सारे एग्स भी ओपन करेंगे। तो चलो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और गाइस प्लीज़ आप सब Comment करके बताओ कि हम जी टी ए 5 की स्टोरी वीडियोस बनाएं या नहीं। तो चलो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
गाइस लाइट जाने की वजह से मेरा सारा गेम डाटा करप्ट हो गया, कोई हेल्प कर सकता है तो Comment करो प्लीज़।
तो गाइस सुबह हो चुकी है और चलो फटाफट अपने पेल बॉक्स के पास जाकर बॉस pokemon के एरिया में टेलीपोर्ट होते हैं, जहाँ पे हमें बॉस pokemon से फाइट करेंगे। तो चलो गाइस ये हम टेलीपोर्ट हो चुके हैं। तो चलो अभी ये क्या यार, ये तो गलती से दूसरे pokemon को बाहर बुला लिया। चलो नाइटविंग को बाहर बुला लेते हैं और उसके ऊपर बैठ के चलते हैं बॉस pokemon की लोकेशन पे। तो गाइज मेरे को जहाँ तक पता है कि सामने की साइड ही वो बॉस pokemon हमें मिलेगा, तो हम उससे फाइट करके उसे कैप्चर करने का ट्राई करेंगे। और ये देखो गाइज यहाँ पे कितने बड़े-बड़े पहाड़ हैं और कितनी हरियाली है और यहाँ से व्यू कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। तो चलो मैं फटाफट जाके देखती हूँ कि वो pokemon यहाँ पे है या नहीं। तो गाइज वो pokemon तो यहाँ पे कहीं भी नहीं दिखाई दे रहा, बट एक सेकेंड यार, नीचे ये कैसा pokemon है। चलो मैं फटाफट नाइटविंग से नीचे उतरती हूँ और देखती हूँ कि ये कौन सा pokemon है। ये पावरफुल लग रहा है, तो चलो मैं इसे भी फाइट करके इसको कैप्चर करने का ट्राई करती हूँ। तो चलो हम अपने वुल्फ को बाहर बुलाते हैं। और गाइज ये देखो हमारे वुल्फ ने आते ही कितना तगड़ा अटैक किया। अरे वुल्फ आराम से, इसको किल नहीं करना हमें। और ये देखो गाइज इसने हमारी पेल बॉल को कैसे फेंक दिया। तो चलो मैं इसको थोड़े पंच मारने का ट्राई करती हूँ जिससे कि इसकी हेल्थ कम हो जाए और हमें इसे इजीली कैप्चर कर पाए। और ये क्या गाइज, ये कितनी स्पीड में भाग जाता है। अरे ये कौन आ गए और ये तो इस pokemon को मार रहे हैं। अरे यार ये कहीं इसको किल ना कर दे, मैं इनको भगाती हूँ, भाग यहाँ से। तो चलो मैं फटाफट इसकी साइड पेल बॉल फेंकती हूँ और I think capture हो जाएगा। अरे यार ये तो नहीं हुआ, तो चलो हम इसको मेगा स्पेयर बॉल से कैप्चर करने का ट्राई करते हैं। अरे यार कैप्चर हो जाना प्लीज़, हो जा यार। चलो देखते हैं क्या होगा। और ये क्या गाइज, ये तो कैप्चर हो गया। ये तो चलो हम यहाँ से अपने नाइटविंग पे बैठ के फटाफट भागते हैं, क्योंकि गाइज ये जो बंदे इस pokemon को मारने आए थे कभी ये हमारे पीछे ना पड़ जाएं। तो चलो हम आगे की साइड जाकर उस बॉस pokemon की लोकेशन ढूंढते हैं। अरे वो देखो वो वहाँ क्या चमक रहा है गाइज, मेरे को लगता है कि वही बॉस pokemon है। तो चलो मैं भी पास जाकर देखती हूँ, बट उससे पहले गाइज प्लीज़ आप सब वीडियो को लाइक और जो लोग नए हैं वो चैनल को Subscribe कर दो। और गाइज ये देखो हम वहाँ पे पहुँचने ही वाले हैं। अरे ये देखो गाइज ये नीचे कैसे pokemon जा रहे हैं, चलो इनके पास चलते हैं। छोड़ो यार, क्या पता ये कैसे pokemon है, कभी ये हम पे अटैक करके हमारी हेल्थ ना कम कर दें। तो इसलिए पहले हम बॉस pokemon से फाइट करेंगे, उसके बाद देखेंगे इनको।
और ये यहाँ पे हम पहुँच चुके हैं। तो चलो हम फटाफट नाइट विंग से जंप करते हैं और नीचे चलते हैं। ये देखो गाइज, ये हम यहाँ पे एक मेगा स्पेयर बॉल भी मिली। तो चलो हम चलते हैं अब अंदर की साइड। गाइज ये देखो अंदर, ये तो कितना खतरनाक pokemon है। अबे ये क्या यार, इसने तो मेरे पे ही अटैक कर दिया आते ही, और ये तो मेरे पीछे पड़ गया गाइज। चलो मैं अपने pokemon को बाहर बुला लेती हूँ। और ये देखो ये pokemon के ऊपर भी कितना गंदा अटैक कर रहा है। अरे यार ये अब हमारे पीछे पड़ गया और ये हमारे pokemon तो कुछ कर ही नहीं रहे। और मेरा पीछा छोड़, मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है, भाग यहाँ से। और ये देखो मेरे ऊपर कितना खतरनाक अटैक कर रहा है, फिर से हमारे पास आ रहा है यार, मैं क्या करूँ। चलो मैं इसको एरोस से मारती हूँ। और ये क्या, ये तो हमारे पोकेमोन्स को भी बहुत गंदे तरीके से मार रहा है। तो चलो हम यहाँ से भागते हैं। एक सेकेंड, पीछे तो नहीं आ रहा, देखती हूँ। अरे ये क्या गाइस, इसने तो हमारे पोकेमोन्स को इंजर्ड कर दिया। तो, तो चलो अब हम अपने पोकेमोन्स को वापस बुला लेते हैं, अब ये फाइट नहीं कर पाएंगे। चलो मैं अपने छोटे डायनासोर को बाहर निकालती हूँ और इसको सबक सिखाती हूँ। अरे ये क्या गाइस, इसने तो एक ही अटैक में हमारे छोटे डायनासोर को भी इंजर्ड कर दिया। तो चलो मैं फटाफट अपने फायर pokemon को बाहर बुलाती हूँ। और ये देखो हमारे फायर pokemon ने आते ही बहुत तगड़ा अटैक किया। अरे ये क्या हो रहा है यार, इसने तो एक ही अटैक में हमारे फायर pokemon को भी ठिकाने लगा दिया। गाइस ये pokemon सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल है, तो मेरे को लगता है हम इसको नहीं हरा पाएंगे। तो चलो यहाँ से भागते हैं और अपने बेस पे चलते हैं, क्योंकि हमारे पोकेमॉन्स और हम काफ़ी इंजर्ड हो चुके हैं। तो चलो मैं नाइट विंग को बाहर बुलाती हूँ, उसके ऊपर बैठकर हम अपने बेस की साइड चलते हैं। तो गाइज रात कुछ ज़्यादा ही हो चुकी है, इसकी वजह से कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा। तो चलो हम फटाफट ट्रैवल के पास जाके उसे अनलॉक कर लेते हैं, जिससे कि इसका यूज़ करके हम अपने बेस पे टेलीपोर्ट हो पाएँ। और यहाँ पे हमें एक मेगा स्पेयर बॉल मिल गई, चलो इसे उठा लेते हैं। और वो देखो ये कैसे pokemon जा रहे हैं, इन्हें कैप्चर करने का ट्राई करते हैं। अरे यार नाइट विंग बेवकूफ़ ने तो इनको मार ही दिया। अरे एक सेकंड, वो सामने कौन सा pokemon है गाइस जो उड़ रहा है? ये तो बड़ा खतरनाक लग रहा है गाइस। चलो इसे कैप्चर करने का ट्राई करते हैं और नाइट विंग को बाहर बुलाते हैं। और ये नाइट विंग अटैक कर रहा है, बट गाइस ये pokemon तो नाइट विंग से काफ़ी ऊपर उड़ रहा है, तो नाइट विंग का अटैक इसको लगता है ही नहीं कि मार पाएगा। अरे ये नाइट विंग से भी ज़्यादा पावरफुल है और ये नाइट विंग ने अपना बड़ा खतरनाक अटैक किया है, तो उस pokemon की हेल्थ काफ़ी कम हो गई है। तो चलो अब कैप्चर करने का ट्राई करते हैं। और ये हमने अपनी पैल बॉल फेंकी और ये देखो गाइज उसने भी बड़ा खतरनाक अटैक किया और ये हम उसके अटैक से बच गए। तो देखते हैं हम इसको कैप्चर कर पाते हैं या नहीं। कैप्चर हो जा, हो जा, हो ही नहीं रहा गाइज ये तो। चलो मेगा स्फीयर बॉल से ट्राई करते हैं कैप्चर करने का। हो जाए यार गाइज, मेरे को लगता है कि आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करोगे तभी ये कैप्चर होगा। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe कर दो। और ये हमने इसको कैप्चर कर लिया। चलो गाइज हमारा इतना दूर आना वेस्ट नहीं गया, हमने एक बड़ा खतरनाक pokemon को कैप्चर कर लिया। तो चलो हम फास्ट ट्रेवल के पास जाके उसे अनलॉक कर लेते हैं और उसकी हेल्प से अपने बेस पे टेलीपोर्ट होते हैं। और ये हम अपने बेस पर पहुंच गए यार, काफ़ी रात हो चुकी है और मैं भी थक चुकी हूँ। तो चलो मैं फटाफट जाके सो जाती हूँ, सुबह उठकर देखेंगे हमारे न्यू पोकेमोन्स को।
सुबह हो गई है गाइस, गुड मॉर्निंग। तो चलो हम देखते हैं कि हमने कल जो दो pokemon कैप्चर किए हैं उनका नाम क्या है। इसका नाम है हेल्जीफिर और चलो इसको पार्टी में डाल देते हैं। और दूसरे का नाम है रॉबिन किल, इसे भी हम अपनी पार्टी में डाल देते हैं। तो चलो फटाफट हम सबसे पहले अपने ग्रीन वाले pokemon को बाहर निकालते हैं। अरे आते ही कहाँ जा रहा है? और ये देखो गाइस, ये तो अपने काम पे लग गया, शायद ये अपने प्लांट्स में सीडिंग कर रहा है। तो चलो अब हम अपने दूसरे पोकेमोन्स को बाहर निकालते हैं और ये भी आते ही अपने काम में लग गया। और इसने कैसे वुड को अपने पैरों में पकड़ा हुआ है गाइस, और ये देखो ये कितना खतरनाक लग रहा है यार, मुझे तो डर लग गया है इसको देख के। तो चलो गाइज हमारे पास बहुत सारे एग्स हैं, चलो हम इनको एग इंक्यूबेटर में डाल के देखते हैं कि हमें कौन-कौन से पोकेमॉन्स मिलते हैं। तो चलो फटाफट एग इंक्यूबेटर के पास चलते हैं और सबसे पहले मैं ये पिंक वाला एग डाल के देखती हूँ। तो चलो इसे कंप्लीट करते हैं। और ये क्या गाइज, हमें तो नाइट विंग मिल गया। अरे ये तो हमारे पास पहले से ही है। तो चलो अब इस ब्लू एग को कंप्लीट करते हैं। तो गाइज इसमें जो pokemon मिला है ये भी हमारे पास है, ये भी इतना कुछ खास नहीं है। तो चलो अब हम अपने थर्ड एग में देखते हैं कि क्या मिलता है गाइस। ये कुछ अलग pokemon मिला है, इन सबको बाद में देखेंगे। और ये फोर्थ में भी कोई पावरफुल सा pokemon मिला है, बाद में देखेंगे इसको भी। और ये नेक्स्ट वाले में हमारा पैंकिंग निकल गया गाइस, हमारे पास पहले ही दो पैंकिंग है। चलो नेक्स्ट एग में देखते हैं। तो गाइज इसके अंदर कोई खतरनाक सा pokemon निकला है और ये लास्ट एग बचा है और इसके अंदर से फॉक्स पार्क्स निकला है। तो चलो हम अपने बेस पे जाके फटाफट न्यू पोकेमोन्स को अपनी पार्टी में डालते हैं और देखते हैं कि ये कौन से पोकेमोन्स है। तो चलो मैंने फॉक्स को डाल दिया, पैंकिंग को डाल लिया और ये pokemon नया मिला था इसे भी डाल लिया। और कौन से पोकेमोन्स थे? हाँ एक ये रहा, इसका नाम है फेलबेल्ट। चलो इसको भी डाल दिया। एक लास्ट pokemon बचा है, तो चलो हम अपने पेंगुइन की जगह इसको डाल देते हैं क्योंकि पेंगुइन को तो हमने देख ही रखा है। तो चलो अब पोकेमोन्स को बाहर बुलाते हैं। अरे गाइस ये देखो कितना खतरनाक pokemon है, ये तो एक समुराई वॉरियर जैसा लग रहा है। देखो ये कितना फास्ट वुड कट कर रहा है। तो चलो तो दूसरे pokemon को बाहर बुलाते हैं और ये देखो कितना डेंजरस लग रहा है और इसकी ब्लू फ्लेम कितनी मस्त लग रही है। इसको इधर बुला के देखते हैं और ये तो आते ही काम करने लग गया। चलो तीसरे pokemon को देखते हैं। अबे रुक जा यार दो मिनट, कहाँ भाग रहा है? अरे यार पता नहीं ये पोकेमोन्स इधर उधर कहाँ भागते रहते हैं। तो चलो इसे हम वापस बुला लेते हैं। तो चलो गाइज हमें इतने मस्त मस्त पोकेमोन्स मिले हैं तो इसी खुशी में मैं तुम्हें डांस करके दिखाती हूँ। और गाइज ये देखो रात काफ़ी हो चुकी है, तो चलो हम सोने चलते हैं। आज की वीडियो में इतना ही गाइज, नेक्स्ट वीडियो में हम ब्रीडिंग फार्म बनाएंगे और पोकेमोन्स की ब्रीडिंग करेंगे। तो गाइज आप सब लोग Comment करके बताओ कि हम कौन से पोकेमोन्स की ब्रीडिंग करें।